कहानी है Oedipus rex, जिसको लिखा था Sophocles ने। कहानी शुरू होती है थबीस नाम के एक शहर से, शहर के शाही घर से, जिसमें रहता है इस शहर का राजा एडिफस। एडिफस के इस शहर के राजा बनने के पीछे भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। उसने सालों पहले एक रिडल सॉल्व की थी, एक पहेली, तब से ये यहाँ का राजा है। जैसे ये कहानी शुरू होती है, एडिफस के पास कुछ पुजारी लोग आते हैं, पुजारियों का ग्रुप, जो दिखने में बहुत परेशान लग रहे थे। तो एडिफस ने उनसे कारण पूछा। वैसे वो जानता था कि सिटी में प्लेग फैला हुआ है, बच्चे पैदा नहीं हो रहे, उससे पहले मर रहे हैं, औरतें बच्चों को जन्म देने से पहले मर जाती हैं। लेकिन फिर भी एडिफस ने उनसे कहा कि मुझ पर भरोसा रखो, मैं कोई रास्ता निकालूंगा। तब उन पुजारियों ने उससे कहा कि महाराज आप ही का भरोसा है, जैसे सालों पहले आपने इस सिटी को बचाया था सिफिंक्स नाम के एक क्रीचर से, नाम लिख लो, नाम याद कर लो, इससे एडिफस ने बचाया था, तब से ये यहाँ का राजा है, वैसे ही आप इस प्लेग से भी हमें बचा लोगे। अब एडिफस खुद भी समझता है कि प्रॉब्लम बड़ी है, इसलिए उसने अपने ब्रदर इन लॉ क्रियोन को भेजा है गॉड अपोलो की एडवाइस लेने के लिए। और इत्तेफाक की बात थी कि जब ये पुजारी यहां पर आए थे तभी क्रियोन वापस भी आ गया। उसने वापस आकर एडिफस से बोला कि दरअसल यहां पे प्लेग फैलने का कारण बताया गया है कि, कि आपसे पहले जो राजा थे यहां पर लायस, उनका मर्डर कर दिया गया था और अभी तक उस मर्डरर को ढूंढा तक नहीं गया है और आज भी वो मर्डरर थीब्स में रह रहा है। अगर आप इस प्लेग को रोकना चाहते हो तो उस मर्डरर को ढूंढो और ढूंढ के उसको पनिशमेंट दो। लेकिन एडिफस को तो पता ही नहीं कि किसने मारा था राजा लायस को, और इसके साले ब्रदर इन लॉ क्रियोन को भी कुछ खास पता नहीं है। एक दिन राजा लायस गए थे मिशन पर, वापस लौट कर आए नहीं, और एक ही आई विटनेस था जिसने ये बताया था कि राजा का मर्डर हो गया। कहा जाता है कि कुछ चोरों के ग्रुप ने राजा का मर्डर कर दिया था। एडिफस ने फिर पूछा कि क्या आप लोगों ने कभी कोशिश ही नहीं की ढूंढने की उन मर्डरर्स को? तब क्रियोन ने बोला कि नहीं, उस टाइम तक वो सिफिंस जो था उसका कर्स हो गया था ना, उसके जाल में फंस गया था हमारा शहर, हमको मौका ही नहीं मिला। तब इस एडिफस ने कसम खाई कि कैसे भी उस मर्डरर को बाहर निकालेगा और उसे पनिशमेंट देगा। और इसने पूरे राज्य में डंके बजवा दी कि कोई भी अगर जानता हो राजा लायस को किसने मारा है वो सामने आए, हम उसको रिवॉर्ड देंगे। लेकिन अगर कोई जानता होगा राजा लायस को किसने मारा है और अगर वो नहीं बोलेगा तो हम उसे राज्य से बाहर निकाल देंगे। मैं एडिफस कसम खाता हूं कि अगर वो मर्डरर मेरी फैमिली से भी होगा तब भी उसको सेम तरीके से मारा जाएगा। अब एडिफस को यहां पर किसी ने बताया कि कोई ब्लाइंड प्रॉफिट है, यानी कोई अंधा साधु है जिसको इस बारे में पता हो सकता है। टायरसियस नाम है उसका, एक अंधा पैगंबर है। एडिफस ने कहा कि उसको बुलवाओ। उसको बुलवाया गया भाई, वो आया। एडिफस ने उस अंधे साधु से रिक्वेस्ट की कि हमारी मदद करो, बताओ किसने राजा लायस को मारा था। लेकिन उसने साफ मना कर दिया कि मैं नहीं बताऊंगा। वो जानता सब कुछ था लेकिन उसने मना कर दिया कि मैं नहीं बताऊंगा। एडिफस आया गुस्से में, उसने कहा कि तुमने राजा लायस को मारने में मदद की उस मर्डरर की। टायरसिस को बड़ा बुरा लगा जब उसने ये सुना। उसने तो एडिफस को साफ़ बोल दिया कि तुम ही कारण हो ये प्लेग फैल रहा है। एडिफस को ये सुनकर गुस्सा आया। उसने कह दिया कि तुम कुछ नहीं जानते, तुमने क्या देखा है, तुम तो खुद अंधे हो। और फिर लोगों ने एडिफस को शांत करवाया। उस साधु ने एडिफस से कहा कि कोई भी वो मर्डरर हो, लेकिन एंड में वो भी मेरी तरह अंधा हो जाएगा, और वो वहाँ से चला गया। और तो और इस एडिफस को अपने ब्रदर इन लॉ क्रियोन पर भी गुस्सा आया। इसने उसे अक्यूज किया कि तुम मिले हुए हो, तुमने उस मर्डरर के साथ मिलकर राजा लायस का मर्डर करवाया। क्रियोन खुद को डिफेंड करने की कोशिश करता है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। तब इसकी बहन जोकास्टा यानी कि एडिफस की वाइफ आ जाती है इसको डिफेंड करने के लिए, अपने भाई को डिफेंड करने के लिए। जोकास्टा ने एडिफस और क्रियोन को समझाया कि ये बड़े शर्म की बात है, जब सिटी इतनी बड़ी प्रॉब्लम में है उस वक्त तुम दोनों आर्ग्यूमेंट कर रहे हो। और वो एडिफस से भी बोलती है कि मेरा भाई ऐसा नहीं कर सकता। ऐसे लग रहा है जैसे एडिफस पागल हो गया, वो सब पे शक कर रहा है। वो क्रियोन को अपनी वाइफ के कहने पर छोड़ तो देता है, लेकिन अब भी वो उस पर भरोसा नहीं करता कि वो इनोसेंट है। क्रियोन वहाँ से चला गया कि कैसा जिद्दी जीजा है। अब जोकास्टा ने Oedipus से उसके जाने के बाद पूछा कि ये बहस आखिर शुरू क्यों क्यों हुई थी, कैसे हुई थी? एडिफस बोला कि क्रियोन अपने साथ टायरसिस नाम के एक अंधे साधु को लेकर आया जिसने मुझी पर इल्जाम लगाना शुरू कर दिए, वो सिखा के लाया था। तब जोकास्टा बोली कि आप ऐसे साधुओं की बातों पर भरोसा करते हो, ये साधु लोग जो भी बोलते सब बकवास होता है। जोकास्टा बोलती है कि मैं अपनी स्टोरी सुनाती हूँ पास्ट की, जब राजा लायस से मैंने शादी की थी तब ऐसी ही एक भविष्यवाणी हुई थी कि मेरे पति को यानी राजा लायस को उन्हीं का बेटा मारेगा। जबकि हमने क्या किया था, तीन दिन के हमारे बच्चे को माउंटेन में मरने के लिए भेज दिया था। हमारे एक सर्वेंट को बोल दिया था कि जाके माउंटेन से मार दे, और राजा लायस को उनके बेटे ने मारा ही नहीं था, किसी स्ट्रेंजर ने मार दिया था उस जगह पर जहाँ पर तीन रोड्स आपस में मिलती है, hindi में बोलते तिराहा, तो एक तिराहे पर मार दिया था। तो ये भविष्यवाणी करने वालों पर भरोसा नहीं करना चाहिए, ये लोग झूठ बोलते हैं। जोकास्टा ने अपने पति एडिफस को बोला। लेकिन ये स्टोरी सुनने के बाद एडिफस न जाने क्यों टेंशन में आ गया। उसने जोकास्टा से और डिटेल में स्टोरी पूछी और इसको पता चला कि जिस वक्त ये इस सिटी में आया था उसी वक्त राजा लायस का मर्डर किया गया था। अब एडिफस अपनी स्टोरी सुनाता है जोकास्टा को कि इसके राजा थे राजा पॉलिबस। उस वक्त इसके लिए भी एक भविष्यवाणी हुई थी। इसको कहा गया था कि राजा पॉलिबस इसका असली बाप नहीं है, बल्कि इसका बाप कोई और है, और इसके लिए भविष्यवाणी ये हुई थी कि ये अपनी माँ के साथ सोएगा और अपने फादर का मर्डर करेगा। इसलिए Oedipus वो जगह छोड़कर, उस प्रोफेसी की वजह से, उस भविष्यवाणी की वजह से वो जगह छोड़कर वहाँ से आ गया था। और एक दिन ऐसे ही इस सिटी में वो पहुँच गया जहाँ जोकास्टा और किंग लायस, किंग लायस का मर्डर किया गया था। जोकास्टा और किंग लायस रहते थे, इस सिटी में पहुँच गया। लेकिन यहाँ पर आते हुए रास्ते में इसको कुछ लोग मिले थे जो इसको मारना चाहते थे।
उस वक्त खुद को डिफेंड करने में इसने एक आदमी का मर्डर कर दिया। और अब Oedipus को डर लग रहा है कि कहीं इसने राजा लायस को तो नहीं मार दिया था गलती से। जोकास्टा उसको बोलती है कि यह सच नहीं हो सकता, क्योंकि मैंने तो अपने तीन दिन के बच्चे को माउंटेन्स में मरने के लिए भेज दिया था और तुम्हारे भी फादर कोई और हैं। और इसके पास एक न्यूज़ आई कि इसके फादर जो थे वो मर चुके हैं, पॉलिबस वो मर चुके हैं और पॉलिबस की डेथ नेचुरली हुई है। Oedipus ने अपने फादर को नहीं मारा, नेचुरली डेथ हुई है। तो इस चीज से ये साबित होता है कि प्रोफेसिस झूठी होती है। और जोकास्टा ने अपने हस्बैंड से बोला Oedipus से कि बिना डर के जियो अब। लेकिन Oedipus बोला कि मेरी माँ तो अब भी जिंदा है, वो तो नहीं मरी ना, तो हो सकता है कि वो प्रोफेसी सच्ची साबित हो। वो जो मैसेंजर न्यूज लेकर आया था इसके फादर के मरने की, उसने पूछा कि क्या हुआ हुजूर? तब Oedipus ने उससे कहा कि एक भविष्यवाणी थी, उसने पूरी भविष्यवाणी बताई। वो बोलता है कि तभी मैं अपने घर वापस नहीं गया कभी। तब उस वो मैसेंजर बोलता है Oedipus से कि आपको चिंता करने की जरूरत ही नहीं है हुजूर, पॉलिबस आपका असली फादर था ही नहीं और पॉलिबस की वाइफ आपकी असली मदर थी ही नहीं। दरअसल मैंने सालों पहले आपको दिया था उन दोनों को, मुझे आप माउंटेन्स में मिले थे, उन दोनों के तो कोई बच्चा था ही नहीं, मैंने आपको जाकर दिया था उनको। इस बात पर जोकास्टा को झटका लगा, क्योंकि इसने सालों पहले उस भविष्यवाणी की वजह से अपने तीन दिन के बच्चे को एक शेपर्ड को दे दिया था, एक भेड़ बकरी चराने वाले को, कि इसको पहाड़ों में ले जाकर मार दे। लेकिन उस शेपर्ड ने इसको मारा नहीं था। वो सब समझ गई थी कि Oedipus उसका बेटा है। उसने Oedipus से रिक्वेस्ट की कि तुम अपना पास जानने की कोशिश मत करो, लेकिन Oedipus जिद पर अड़ा हुआ था कि मुझे जानना है। उसने उस शेपर्ड को बुलवाया और मैसेंजर से पूछा कि क्या ये आदमी था जिससे तुम्हें वो बच्चा मिला था? मैसेंजर ने कंफर्म किया कि हाँ, यही वो आदमी था। और जब उस शेपर्ड से, भेड़ बकरी चलाने वाले से Oedipus ने पूछा तो उसने मना कर दिया कि मैं सच नहीं बताऊंगा हुजूर। तब उसने शेपर्ड को धमकी दी, लेकिन उस शेपर्ड ने उस बच्चे के माँ बाप का नाम बताने से मना कर दिया। आखिर बहुत जोर डालने के बाद उस शेफर्ड ने बोला कि लायस और जोकास्टा आपके असली फादर और मदर थे, मुझे आपको मारने के लिए दिया था उन दोनों ने, लेकिन मैंने आपको मारा नहीं। और ये बात सुनने के बाद Oedipus जोर जोर से रोने लगा, बहुत जोर से, क्योंकि जोकास्टा जिसको वो अब तक अपनी बीवी मानता हुआ आया था, वो उसकी मां थी। इसके बाद जोकास्टा ने खुद को जाकर लटका लिया, वो फांसी खाकर मर गया। और Oedipus उसको ढूंढने भागा। उसने जब उसको ढूंढ लिया, उसको नीचे उतारा और उसके बालों में जो पिंस लगी हुई थी उन पिंस से अपनी आंखें फोड़ ली। वो ब्लाइंड हो गया, वो चिल्ला रहा था, क्योंकि अब इस दुनिया का सच देखने के लिए उसकी आंखों में हिम्मत नहीं थी। उसकी आंखों से खून बाहर आ रहा था। उसने खुद को अंधा इसलिए किया, खुद को मारा इसलिए नहीं, क्योंकि वो ऊपर जाकर अपने फादर और मदर से नजरें नहीं मिला पाता। और इसी के साथ ये कहानी खत्म होती है दोस्तों।